एक समय की बात है, एक गांव में एक गुरुकुल था जिसमें कई छात्र एक बहुत ही बुद्धिमान गुरु के नेतृत्व में पढ़ाई कर रहे थे। यह गुरु ज्ञानवान थे और उन्हें छात्रों को अनुभवों से सीखने की रुचि थी। वे अपने छात्रों को न केवल शैक्षिक ज्ञान बल्कि नैतिक मूल्यों की भी शिक्षा देते थे। एक दिन गुरु ने अपने छात्रों से पूछा, आज मैं तुम सभी को यह सिखाना चाहता हूँ कि चुप रहने के क्या लाभ हो सकते हैं। शिष्यों ने जब यह सुना तब वह सभी लोग गंभीरता से सोचने लगे। एक छात्र ने आवाज उठाई, जी चुप रहने से हम अन्य लोगों के विचारों और विदेशियों का सामना कर सकते हैं और इससे हम उनसे सीखने का मौका प्राप्त कर सकते हैं। गुरु ने मुस्कुराते हुए कहा, बिल्कुल सही, इसके अलावा और कोई जवाब? एक और छात्र बोला, जी चुप रहने से हमारे मन में शांति रहती है और हम समझते हैं कि हम उस समय जवाब नहीं दे सकते जब हमारे पास पूरी जानकारी नहीं होती। गुरु ने फिर से प्रशंसा की, कहा, बहुत बढ़िया, यह तो सिर्फ शुरुआत है। और एक छात्र ने कहा, जब हम चुप रहते हैं तब हम अपने विचारों और विचारधाराओं को समझने का भी अवसर पाते हैं। यह हमें खुद को बेहतर बनाने का मौका देती है। गुरु ने मुस्कुराते हुए उन्हें धन्यवाद दिया और कहा, तुमने सही कहा, चुप रहने से हम खुद को सुनते हैं, अपने अंदर की आवाज़ को महसूस करते हैं और अपने विचारों को साफ करते हैं। यह हमें स्वयं ही परिचय करवाता है और स्वयं के विकास में मदद करता है। चुप रहने से हम अन्यों की समीक्षा से बचते हैं और खुद को अपनी सीमाओं से पार करने का साहस देते हैं। इस कहानी से हमें यही सीख मिलती है कि चुप रहने का महत्व अधिकतर समय बड़ा होता है। हमें खुद को सुनने की क्षमता होती है और हम अपने अंदर के संघर्षों से निपट सकते हैं। चुप रहने से हम अन्यों से समझदारी से समझदारी रखते हैं और उनसे सीखते हैं। इससे हमारा ज्ञान बढ़ता है और हम अपने व्यक्तिगत विकास में सफल होते हैं।
अक्सर ज़्यादा बोलने वाले लोग मामला खराब कर लेते हैं, लड़ाई झगड़ा कर लेते हैं। वहीं पर चुप रहने वाला व्यक्ति अपने विवेक से हर बात का जवाब देता है। यदि बात का जवाब देना उचित ना हो तब वह चुप रहना उचित समझता है। इसलिए चुप रहना भी एक कला है जो सभी लोगों के पास नहीं होती। अक्सर लोग बिना बातों पे बक बक करने लगते हैं, बल्कि उनमें उन्हें कोई फायदा नहीं होता, जबकि चुप रहने में हमें बहुत फायदा होता है। लोग हमारा सम्मान करते हैं, हमारे बातों की वैल्यू बढ़ती है। इसलिए चुप रहना एक महत्वपूर्ण गुण है जो हमें समझदार और अनुभवशील बनाता है। हमें अपने विचारों को स्वयं से समझने का समय देना चाहिए और बातचीत में विचारों को व्यक्त करने के लिए समय निकालना चाहिए। चुप रहने से हम अन्यों की समीक्षा से बच सकते हैं और खुद को बेहतर बनाने का साहस जुटा सकते हैं। तभी जाकर हम अपने आप को एक अच्छे और ऊंचे मुकाम पर पहुंचा सकते हैं, जिस मुकाम पर लोग हमारी इज्जत करेंगे, सम्मान करेंगे, हमारे शब्दों की अहमियत बढ़ेगी, लोग हमारे बातों को सुनना चाहेंगे। जिस तरह से साधु संत लोग शांत रहते हैं, प्रभु को याद करते हैं, ध्यान मगन में रहते हैं, वह लोगों से फालतू की बातें नहीं करते। वह केवल उतनी ही बात करते हैं जितना उनसे कुछ पूछा जाता है। लोग उनसे अपनी समस्याओं का समाधान पूछते हैं, गुरु केवल उतनी ही बातें बताते हैं। समझदार लोगों की यही पहचान होती है कि वह व्यर्थ नहीं बोलते, पर जो भी बोलते हैं उनके हर शब्द का अपना अलग महत्व होता है। इसलिए समझदार और ज्ञानी लोगों के साथ रहें तो आप चुप रहने के महत्व को समझ सकते हैं, शब्दों की कीमत को समझ सकते हैं कि आपके शब्द ही लड़ाई का कारण बनते हैं और आपके शब्द ही आपको अच्छा पद और अच्छा सम्मान भी दिला सकते हैं, क्योंकि अधिक बोलना हमें नुकसान दिला सकता है और चुप रहना, मौके पर बोलना, सही समय पर बोलना हमारी योग्यता, हमारे ज्ञान और हमारे शिष्टाचार का परिचय दिला सकता है। इसलिए शांत रहें, महत्वपूर्ण विषयों पर ही अपनी आवाज़ उठाएं, अन्यथा बोलने की कोशिश ना करें, नहीं तो आपका समाज में सम्मान नहीं होगा। लोग आपको व्यर्थ समझने लग जाएंगे, जिसके कारण आप भी खुद को अच्छा नहीं समझेंगे।